हेलो दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे आयत क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, परिमाप, विकर्ण, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे आज इस वीडियो में। तो वीडियो को इन तक देखिएगा। तो चलिए इनकी शुरुआत करते हैं। तो इसकी जानकारी के लिए पहले बता दें, आयत की जो होती है आमने सामने की जो भुजा होती है वो बराबर होती है और आयत का ईच एंगल जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। ये एंगल हो गया दो भुजाओं से बने कोण, प्रत्येक कोण जो होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं आयत के। आयत का आमने सामने के भुजा, आमने सामने का भुजा बराबर होता है और प्रत्येक कोण जो होते हैं समकोण होते हैं। तो यानी आयत क्या है, आयत है क्या आखिर? एक चार भुजाओं से बनी बंद आकृति है, चार भुजाओं से बनी बंद आकृति है, उसे हम आयत कहते हैं। और जिसकी जिसकी आमने सामने की भुजा बराबर हो और समांतर हो, यानी कि ये सीधा अगर चले और ये सीधा चले, कभी एक दूसरे को ऐसे करके कटिंग नहीं कर सकता है, या ये चले सीधा और ये चले सीधा तो कभी एक दूसरे को कटिंग नहीं कर सकता, यानी एक, एक दूसरे के समांतर चलती है और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो तो उसे ही हम आयत कहते हैं। तो इस भुजा की लंबाई, बड़ी भुजा को लंबाई कहते हैं, बड़ी इसकी भुजा की लंबाई को एल मानते हैं यानी लेंथ, और छोटी भुजा ब्रेड्थ, चौड़ाई बी मान लेते हैं। ठीक है, तो आयत क्या है हो गया। अब कोई भी चार भुजाओं से बनी जो बंद आकृति होती है उसके सभी कोणों का योग जो होता है 360 डिग्री का होता है। ठीक है, कोई भी चार भुजाओं से बनी आकृति जो होती है उनके सभी कोणों का योग जो होता है 360 डिग्री का होता है। इसमें भी देख लीजिए, इसमें भी हो गया 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री और ये 90 डिग्री, तो हो गया 360 हो गया ना। तो ये हो गया आयत। अब इसका क्षेत्रफल जो होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, पहले क्षेत्रफल जान लेते हैं। क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुना चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई, सिंपल है। अब हम पहले इसके विकर्ण के बारे में जानते हैं, विकर्ण क्या होता है आयत का। तो चलिए देखते हैं विकर्ण क्या होता है। तो विकर्ण जो है, विकर्ण में पहले यहाँ नाम रख लेते हैं ए बी सी और ये रहा डी। तो ये जो होता है कॉर्नर कॉर्नर, ए सी विकर्ण है और बी डी विकर्ण है। तो ए सी और बी डी जो होता है एक दूसरे के बराबर हैं। ए सी और बी डी यानी विकर्णों की लंबाई जो होती है वह भी बराबर होती है।
तो ए सी और बी डी जो होता है बराबर है, एक दूसरे की लंबाई एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है। तो आयत के विकर्ण का मान क्या हो जाएगा, आयत का जो विकर्ण है इनका मान क्या हो जाएगा, आ, इनका फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है, इसके बारे में जानते हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे कि इसके एक इसकी लंबाई जानने के लिए तो ये कुछ इस तरह का त्रिभुज बन रहा होगा। यहाँ देखिए, यहाँ से ऐसा, ऐसा और फिर ऐसा, और ये एक त्रिभुज है। और ये कौन सा त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है, क्योंकि इनका कोण का मान जो है वह 90 डिग्री है, ठीक है। और मुझे बताया गया है कि इसकी लंबाई जो है वो एल है और इसकी चौड़ाई जो है वो बी है। तो इस विकर्ण की लंबाई निकालनी है, ये रहा विकर्ण, इसकी लंबाई निकालनी है। तो मैं क्या करूँगा, पाइथागोरस प्रमेय लगा दूंगा और पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर, ठीक है। तो कर्ण का स्क्वायर यानी कि आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर, यानी कि ये कर्ण बराबर हो जाएगा रूट अंडर, यानी कि विकर्ण बराबर हो जाएगा विकर्ण ए सी बराबर बी डी इक्वल टू हो जाएगा root under L square plus B square, ठीक है। ये हो गया, विकर्ण निकल गया। कैसे निकाला ये आपने देखा, ये, ये पाइथागोरस प्रमेय से ये समकोण त्रिभुज है, इसलिए इसका विकर्ण इक्वल टू हो गया root under L square plus B square. अब देखते हैं परिमाप के बारे में जानते हैं। परिमाप क्या होगा, यानी कि Perimeter क्या होगा। परिमाप को इंग्लिश में ही Perimeter कहते हैं। तो परिमाप होता क्या है, इसे किस तरह डिफाइन किया जाता है ये देखते हैं। परिमाप Perimeter ये होता क्या है, इसे किस तरह डिफाइन करते हैं ये देखते हैं। तो अगर मैं एक शीर्ष से चलता हूँ, तो पहले चलिए फिगर पे चलते हैं। एक शीर्ष से चलता हूँ और उन भुजाओं के सापेक्ष चलता हूँ, उन भुजाओं के सापेक्ष टोटल तय की गई दूरी तय करके, टोटल दूरी तय करके पुनः उसी शीर्ष तक पहुँच जाना, इस दूरी को ही हम कहते हैं परिमाप, ठीक है। That is called Perimeter. यानी मैंने बी चला, फिर एल चला, फिर बी चला, फिर एल चला, यानी दो बार लंबाई दो बार चौड़ाई दोनों को तय किया। यानी कि दो लंबाई का वर्ग करेंगे और फिर दो चौड़ाई का वर्ग करेंगे तो Perimeter इक्वल टू हो जाएगा टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, यही हो जाएगा हमारा परिमाप, ठीक है, समझ गए। अब हम देखते हैं कुछ नया।
कुछ नया देखते हैं। मान लीजिए ये एक घर ही मान लीजिए घर है और ये चारों बगल से बाउंड्री दिया हुआ है, बीच में ये रास्ता के लिए घर के घर के बाहर और बाउंड्री के अंदर जो है ये रास्ता का जगह है जाने का, या पार्किंग है, कुछ ऐसा समझ लीजिए, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, रास्ते का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, वो तो डायरेक्ट फार्मूला भी होता है, मैं आपको इसमें निकाल के दिखाऊंगा आखिर फार्मूला कैसे निकलता है, उसका किस तरह से निकलता है। तो रास्ते का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा ये निकालना है। तो पहले निकलेगा क्या इसमें, रास्ते का क्षेत्रफल निकलेगा, ये निकलेगा कैसे, यानी टोटल जो है बड़ा आयत का क्षेत्रफल और माइनस ये छोटे आयत का क्षेत्रफल कर देंगे तो रास्ते का क्षेत्रफल मेरा निकल जाएगा। तो इसके लिए मुझे इसकी तो लंबाई दी हुई है एल और ये है बी, और ये रास्ते का जो यहाँ चौड़ाई है चारों बगल समान है, यानी ये डब्लू है चौड़ाई, यहाँ भी डब्लू मान लें, यहाँ भी डब्लू होगा, यहाँ भी डब्लू होगा, ये भी डब्लू होगा। रास्ते की चौड़ाई जो है वो डब्लू है और ये अंदर वाले यहाँ की लंबाई एल चौड़ाई बी। तो क्या बाहर वाले का क्षेत्रफल निकल सकता है? अंदर वाले का क्षेत्रफल तो निकल गया लंबाई गुना चौड़ाई, ये हो गया इसका क्षेत्रफल। तो बाहर वाला का क्षेत्रफल क्या होगा, तो इतना दूर तो इसका भी लंबाई ही है एल, और यहाँ हो गया डब्लू, यहाँ हो गया डब्लू, यानी इसकी लंबाई हो गया एल प्लस टू डब्लू, ठीक है। और चौड़ाई हो गया यहाँ पे हो गया ये इसका, तो जितना इसका लंब चौड़ाई उसका इतना भी चौड़ाई बी, ये हो गया डब्लू, ये हो गया डब्लू, यानी B plus B plus two W, इसका चौड़ाई हो गया, इसका लंबाई हो गया प्लस टू डब्लू। तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एल से हमने लंबाई को सूचित किया है, ठीक है, अब बी से चौड़ाई को, और डब्लू जो है वो रास्ते का चौड़ाई है, ठीक है। तो अब इसका भी लंबाई गुना चौड़ाई हो जाएगा, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुना चौड़ाई। तो एल प्लस टू डब्ल्यू, तो यानी कि लंबाई गुना चौड़ाई, लंबाई हो गया था उसका L plus two W into चौड़ाई हो गया था बी प्लस टू डब्ल्यू, ठीक है। अब माइनस एल बी, छोटे छोटे अंदर के आयत का जो लंबाई गुना चौड़ाई क्षेत्रफल था, ये हो गया बड़े बड़े का क्षेत्रफल, ये हो गया छोटे का क्षेत्रफल, माइनस कर देंगे तो उसका चौड़ाई निकल जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा, इसको एल से पहले टोटल को गुना करते हैं तो हो जाएगा एल बी प्लस एल को इससे करेंगे two L W plus two W को इससे करेंगे टू बी डब्ल्यू, फिर इसको करेंगे plus four W square minus L B, ये माइनस एल बी, तो plus L B minus L B cut गया, बच गया। इसमें तीनों में कॉमन क्या लेंगे, टू डब्ल्यू कॉमन है, टू डब्ल्यू कॉमन लिए L plus B plus two W, ये हो जाएगा रास्ते का क्षेत्रफल का फॉर्मूला। इस तरह से हम निकाल निकाल लिए। क्या चीज़ का फॉर्मूला निकला ये, ये जो है अंदर का ये जो है रास्ते का क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला निकला ये, ठीक है। इस तरह से हम ये भी फॉर्मूला निकाल लिए। और इसके बारे में जो है समकोण त्रिभुज का पाइथागोरस प्रमेय के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था, पाइथागोरस प्रमेय कैसे निकाला जाता है, क्या है समकोण त्रिभुज क्या उसके क्षेत्रफल के बारे में। तो ऊपर आई बटन पे, आई बटन पे है उसका वीडियो है, वो आप लोग आई बटन पे क्लिक करके वीडियो देख लीजिएगा। और मेरे पिछले वीडियो का भी लिंक जो है ट्रायंगल समकोण त्रिभुज का सबका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। धन्यवाद।